Hello friends, gavran Tadka recipe में मैं वर्षा येवले आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही खिली खिली और खाने में भी टेस्टी sabudana khichdi. आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत ये sabudana khichdi दिख रही है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। चलिए फिर हम इसकी रेसिपी देखते हैं। तो गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में सबसे पहले हम ऑयल डालेंगे। यहाँ पे मैंने कच्ची घानी mungfali के ऑयल का इस्तेमाल किया है। आप देख सकते हो ये लकड़ी के घाने के ऊपर बना हुआ ऑयल है, इसको फिल्टर भी किया हुआ नहीं है। शुद्ध लकड़ी घाने से बना हुआ ये mungfali का ऑयल है। बहुत ही टेस्टी लगता है और इसमें ना sabudana ki khichdi तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब ऑयल को हम अच्छे से गर्म करके लेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है तो उसमें हम आधा चम्मच जीरा डालेंगे। फिर छः सात मैंने hari mirch ली है टिक्की वाली, जिसको लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। और उसमें हम कड़ी पत्ते डालेंगे आठ दस। अगर आपको टिक्की hari mirch पसंद ना हो तो आप सिंपल वाली इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसमें मैंने आधा कटोरी भुनी हुई mungfali डाली है। अब ये mungfali hari mirch हल्का हमें फ्राई करके लेना है। तो यहाँ पे मैंने ये mungfali और मिर्च वगैरह हल्का फ्राई कर ली है। अब इसमें ना हम आलू डालेंगे। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के तीन कच्चे आलू ली है, जिसके मैंने छिलके निकाले हैं और फिर उसको मैंने बहुत ही छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आलू को अब हमें अच्छे से तीन चार मिनट मीडियम गैस के ऊपर फ्राई कर लेना है, जब तक कि आलू अच्छे से हमारे पक ना जाए। आप देख सकते हो यहाँ पे आलू हमारे पक चुके हैं, बिल्कुल छोटे छोटे आलू के पीस हमारे बन चुके हैं। तो यहाँ पे आलू हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम भुनी हुई mungfali का दाने का चूरा डालेंगे, जिसको मैंने एक कटोरी लिया है, और इसमें हम namak डालेंगे। यहाँ पे ना ये mungfali के दाने का चूरा है, उसको ना आप आपके हिसाब से यहाँ इस्तेमाल कर लीजिए। आपको sabudana ki khichdi कितनी बनानी है उसके हिसाब से यहाँ डाल दीजिए। फिर इसमें मैंने रेड चिली पाउडर डाली है, namak डाला है और मैंने आधा nimbu निचोड़ लिया है। nimbu के रस से sabudana khichdi बहुत मस्त लगती है। अगर आप व्रत में टमाटर खाते हो या sabudana khichdi में आपको टमाटर पसंद है तो यहाँ पे आप टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर हम टमाटर नहीं डालते हैं sabudana ki khichdi में, तो हम यहाँ nimbu निचोड़ लेते हैं। nimbu से भी sabudana khichdi में बहुत मस्त टेस्ट आता है। तो आप गैस को हमें मीडियम रखना है और मीडियम गैस के ऊपर पाँच छः मिनट अच्छे से हमें ये sabudana khichdi फ्राई करके लेनी है। अब ना हम sabudana khichdi के ऊपर एक थाली रख देंगे और थाली रख के गैस को पूरी तरह से कम करेंगे और दो तीन मिनट थाली ढक के sabudana khichdi रखेंगे। तो तीन मिनट के बाद यहाँ पे sabudana khichdi हमारी अच्छे से अंदर से पक चुकी होंगी। ढकने के बाद खिचड़ी अच्छे से सॉफ्ट और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। ढक्कन निकालने के बाद फिर से हम मीडियम गैस के ऊपर दो तीन मिनट इसको फ्राई कर लेंगे।
तो ना अच्छे से मैंने यहाँ पे दो तीन मिनट फिर से फ्राई कर ली है खिचड़ी। अब ना इस खिचड़ी के ऊपर हम थोड़ी सी शक्कर डालने वाले हैं। अगर आपको खिचड़ी मीठा नहीं पसंद हो तो आप मत डालेगा, लेकिन खट्टी मीठी तीखी बहुत ही मस्त शक्कर डालने के बाद ये खिचड़ी में टेस्ट आती है। हल्की मैंने थोड़ी सी आधा चम्मच यहाँ पे चीनी डाली है। चीनी हम खिचड़ी के साथ मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी sabudana khichdi खाने के लिए तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हो बहुत ही मस्त तरीके से यहाँ पे हमारी sabudana खिचड़ी बन चुकी है। बहुत ही खिली खिली आप देख सकते हो ना, एक भी दाना एक से चिपका नहीं है, बिल्कुल ही बहुत ही मस्त खिली खिली यहाँ ये sabudana खिचड़ी तैयार हो चुकी है। आप व्रत में भी बना सकते हो इस तरह से, इस तरह से खिचड़ी, या आपको ना कभी नाश्ते में बनानी हो तो नाश्ते में भी बनाकर खा सकते हो। बहुत ही मस्त टेस्टी बनती है और बच्चों को तो ये खिचड़ी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो यहाँ पे हमारी गर्मा गर्म sabudana खिचड़ी खाने के लिए तैयार हो चुकी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आप इस तरह की sabudana खिचड़ी एक बार ज़रूर खा के देखिएगा। दही के साथ या नींबू के साथ खा लीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। फिर मिलेंगे ऐसी न्यू रेसिपी के साथ।